इसको चैलेंज करना चाहिए और इसको चैलेंज करना चाहिए जो हम कहता है कि फोरंसिक टेस्ट होना चाहिए कि यह जिसमें लोगों ने वोट दिया और वही मेशिन से दुबारा लेके आए और अखिलेस अगर हारा है विजय की अगर जीता है तो पॉपुलिश पॉपुलिश वोट के लिए नहीं जीता है पॉपुलर मैंडेट नहीं मिल लेकिन इसको मिशिनरी का मेंडेट नहीं लिए अगर में बढ़ी पड़दा निशीन इस ददार मार बहन गोबु फसल की तरफ से सलाम अड़ए बहरल के यह आपने कुछ वंचास सिकंड की ये क्लिप देखी ममता बनर जी की साफ अलफ़ाजों में खुले अलफ़ाजों मे ये कहत रही है वो के अवाम को लेके अखले शादो को रोड पे उतर जाना चाहिए क्योंके ये जीते जी यूपी वासियों का खतल कर रहे हैं ये लोग ये लोग इतनी गंदी राजनीती इतनी बदमाशी इतना गुंडा गड़दी इतनी चूर चूरी करें हैं आप लोग खुद आखों से भी देखे और हम को पता है 32,000 इसे एवियम के मिशीनों को तबदील क्या गया है बदली क्या गया है ये हम भी जानते हैं आप भी जानते हैं और सारे जानते हैं उसके बावजुद मजीद ये कहूँगा मैं आप लोगों को जब तक आप लोग खामोश सिर्फ आप लोग थोड़ा सा नाराज होंगे थोड़ा सा पुकारा करेंगे दिल को जला लेंगे और चार दिन के बाद भुल जाएंगे फिर आप लोगों के फिर बेटियों की बच्चें की बाहनों की इस्दत रूटी जाएगी फिर आप लोगों को बीफ के नाम पे माब चीज़ें चलते रहेंगे इस से अगरचे बाहर निकल के आना है आप लोगों को इन चीज़ों से छुटका रहा पाना है अपने बच्चों को अच्छी तालीम देना है अच्छी तर्बियत देना है और बेरोजगारी खतम करना है महंगाई को खतम करना है और अच्छी सरकार चाहिए तो आप लोगों को रोड पे आना पड़ेगा ये कहना है ममता बनर जी का और उसने खुले अलफाजों में ये भी कह दिये कि अकलेश यादो तुमने एलक्षन भी सही लड़ा और तारी यूपी की अवाम तुमको उड़ दी ये अलग बात है ये लोग चोरी करें एवियम से एवियम को बदली करें पुरी धंदली करें ये सारी दुनिया दिखी और जो होना है OIC की इंटरनेशनल कोर्ट करेंगा लेकिन तुम भी ये काम करो कि तुम भी बाहर निकलो तुम भी अवाम को समझाओ कि क्या हुआ है तुम लोग ओड़ देने के बावजुद भी ये लोग ये हरकत करें और ये करना जरूरी भी हो गया भई जब तक आप लोग बाहर नहीं आ गया और ये इविये में चोरी वे इविये में वद्दी वे ये जी सी सी ओ आई सी और इंटरनेशनल कोर्ट तक भी ये मामिला जा रहा है और चले भी जाएगा इंशाल्ला ये वीडियो आप लोग देखने से पहले मामिला भी आगे बढ़ जाएगा कोर्ट में भी और हो सक आप लोगो जुम्हराज-जुम्हे तक इसके नियूज़ भी आ जाएगा अब लेकिन मैं आप लोगो ये बता दो ये कह दो कि आप लोग ये बढ़दाश करते तो करते हैं कैसे और कब तक आप लोग बढ़दाश करेंगे आप लोग के साथ कब तक ये नाइसाफी होगी कब तक आप लोग मूँ बन करके गुंगे और बहरों के वैसा रहेंगे ना कुछ सुनाई देता ना कुछ बोल सकते आप लोग ना कुछ दिखाई देता कब तक आप लोग के सीनों में भी दिल है आप लोग के पास भी अर्मान है आपकी भी नसले हैं आप लोग की भी अवलाद है अवलाद को अच्छी तालीम चाहिए अच्छी पड़े चाहिए अगर्चे ये चीज आप आज बरदाइश कर रहे तो फिर आने वारा एलेक्शन तो पी-म का होगा उसमें फिर ये धंदरी चलेगी जो चीज आप लोग को बिलकुल नए चाहिए वो आपके उपर थोपी जाएगी फिर ये घंदेगी होगी जो करना है हम इंटरनेशनल कोट के जरीए हम वो कर रहे हैं लेकिन आप लोग भी कुछ करना चाहिए आप लोग एक महिम चलाना चाहिए हर चीज में हम सपोर्ट कर रहे हैं आप लोग की साथ दे रहे हैं तो आप लोग खामुश क्यों है अगर्चे आप लोग के साथ कुछ नाइंसाफी होगी या जादती होगी तो हम है उसके लिए आप लोग को सुचने की भी जरुरत नहीं है अभी पहले के वैसा जंगली राच जंगल राच और अंधा खानोन नहीं रहेगा इंशाओला बराबर इंसाफ होगा बराबर आप लोग की बात भी सुनी जाएगी और बराबर माना भी जाएगा आप लोग को जो चाहिए ये कहना था ममता बनार जी का भला मैने वंचा सिकंड इसलिए रखा फिर ने तो वही आप लोग को समझ में कम आती है उसकी जबान वीडियो बड़ी हो जाती और इंशाओला अगर्चे आप लोग ये काम करने में कामियाव हो गए दुनिया को भी दिखता आप लोग खुद घर कर सकते फारमड बाई है हमारे जिस तरीख से काले खानून को थोपा गया था किस तरीख से वापस लिए उल्च बरान क्यों लिए क्यों कि लिए और लग हम्मत नहीं आ रहे हम्मत नहीं आ रहे तो आप लोग को भी ये काम करना चाहिए, उसमें हमारे सिख भाई भी रहेंगे, मिसलिम भी रहेंगे, सीकूलर हिंदू भी रहेंगे, क्रिश्चन भी रहेंगे, जब तक ये लोग का काम इस तरीख जा नहीं किया जाएगा, ये लोग ये धंदली करते रहेंगे, ये आप लोगो भुगतना भी पड़ेगा और आपके उपर थोपा जाएगा बाहर के ये मुम्ता बनर जी ने तो ये साफ अलफाजों में कह दिया और यहां तक कह दिया है कि जब तक आप लोग रोडों पे नहीं आएंगे और अकले शाहिदों को भी खुले अलफाजों में ये कह दिया है कि तुम बाहर भ जो जुमूरी हक है उसके बावजूद इतनी बड़ी धंदली की गई आप लोगों के ओपर इसी हरकत ये लोग करें जो ना खाबिले खुबूल है ना खाबिले बढ़दाश है आप लोग इंशालला आवाद उठाईए आप लोग भी कोशिश करिए और हम तुम्हारे साथ है जो होगा तुम्हारे साथ इंशालला अच्छे से अच्छा होगा उसके फिकर मत करो इंशालला और रही बाद जहां तक ले जाना है आप लोगों की इस बात को हम ले जाएंगे ये चीज़ हम बता रहे हैं आप लोगों और रही बाद दूसरी नमाजों के पाबंदी करो सा सारे मिल चुल के रहो, मनजम रहो, मतहीद रहो, अपने सफ़ों में इतिहाद बर्ख़रा रहो, और अपने इस भाई को भी दूआ हमें याद रहो, या ला दूआ अजाल चाहता हमें, सलाम आरेकों.